नमस्कार सभी को, मैं अश्विनी शेरावत। मेरा सिलेक्शन ssc CGL के थ्रू अकाउंटेंट की पोस्ट पे हुआ, ssccpo के थ्रू दिल्ली पुलिस सब इंस्पेक्टर की पोस्ट पे हुआ, sscchsl, sscmts, सुप्रीम कोर्ट में जुडिशियल असिस्टेंट, ऐसे मल्टीपल एग्जाम मैंने क्रैक किए हैं। और आपको भी इस वीडियो में जो भी करंट अफेयर का सेशन मैं लेके आया हूँ उसमें एग्जाम ओरिएंटेड और पिन पॉइंट चीज़ें ही बताऊंगा जो मेरे अनुभव के बेसिस पे मैं समझता हूँ कि एग्जाम ओरिएंटेड हैं और आपके लिए एग्जाम में काम आएंगी। तो सीधी बात, नो बकवास का सेशन रखेंगे ये, और शुरुआत करते हैं बिना कुछ टाइम वेस्ट करते हुए। तो पहला आज करंट अफेयर के सेशन में देखते हैं कि Shanghai corporation organisation SCO, Shanghai corporation organisation, इसका नाइनटीन्थ एनुअल मीटिंग हुआ है, सेक्रेटरीज का मीटिंग हुआ, वो कहाँ पे हुआ? तो एक कंट्री है कजाकिस्तान, ये इसका ही मेंबर है शंघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन का, तो वहां पे हुआ है। तो ये बात हो गई हमारी। यहाँ पे अजीत डोभाल ने क्या किया है, इंडियन डेलीगेशन को लीड किया है। ये बात होगी हमारी शंघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन का मीटिंग कहाँ पे हुआ, कजाकिस्तान में। ये बात सुन लो। अब आगे बात ध्यान से सुनो। शंघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन एससीओ 2001 में पहली बार बना था और इंडिया और पाकिस्तान एक साथ ही इसके मेंबर 2017 में बने थे। इसके हेडक्वार्टर कहाँ पे है? इसके हेडक्वार्टर है बीजिंग चाइना में है, ठीक है, ये बात ध्यान रखना। और शंघाई नाम सुना होगा आपने, ये भी एक सिटी है चाइना में ही। तो शंघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन वहां पे, लेकिन इसके हेडक्वार्टर कहाँ पे है? इसके हेडक्वार्टर है बीजिंग में। ये बात ध्यान रखना, ध्यान है नहीं है तो दोबारा सुनो भाई। शंघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन कब बना? 2001 में बना। कब बना? 2001 में। अभी कितने मेंबर इसका टोटल? टोटल 9 मेंबर है अभी शंघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन के। और इसके हेडक्वार्टर कहां पे है? इसके हेडक्वार्टर है बीजिंग में। कहां पे है? बीजिंग में, चाइना में, बीजिंग चाइना में। और इंडिया और पाकिस्तान ने कब ज्वाइन किया इसको? इंडिया और पाकिस्तान ने ज्वाइन किया 2017 में। इंडिया ने 2017 में ज्वाइन किया, याद रखना ये बात। शंघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन 2001 में बना था, 2001 में बना था। अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार थी उस टाइम पे देश में, तो तब बना था ये। आगे बात करते हैं अभी इजिप्ट के बारे में। इजिप्ट के नए प्रेसिडेंट चुन लिए गए हैं जिनका नाम क्या है? Abdel Fattah al Sisi. Abdel Fattah al Sisi ये नए प्रेसिडेंट बने, तीसरी बार लगातार थर्ड टर्म जीते यहाँ पे इजिप्ट में। ये खास बात होगी इजिप्ट के बारे में, ये नई बड़ी ही इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट है, ये याद रखनी है आपको। अब्देल फतेह अल सीसी इजिप्ट के नए प्रेसिडेंट बने। अब इजिप्ट के बारे में कुछ और बातें जान लो। इजिप्ट से बहती है नील नदी, तो इजिप्ट को पता क्या बोलते हैं? गिफ्ट ऑफ द नील बोलते हैं, ठीक है। एक बहुत पुराने हिस्टोरियन थे हेरोडोटस, उन्होंने बोला था इजिप्ट को क्या गिफ्ट ऑफ द नील बोलते हैं, ठीक है। एक तो ये बात होगी हमारी। और इजिप्ट की जो करेंसी है उसका वो है पाउंड, और इजिप्ट की जो कैपिटल है उसका नाम क्या है? कायरो। इजिप्ट में बहुत सारे पिरामिड्स हैं, लेकिन उनमें जो सबसे बड़ा पिरामिड है ना वो एनटीपीसी में पूछा गया था, जिसका नाम क्या है? इसका नाम है खुफू पिरामिड, ठीक है। और नॉन अलाइंड मूवमेंट, ये ध्यान रखना आप, नॉन अलाइंड मूवमेंट NAM, ये जवाहरलाल नेहरू ने मिलके उस टाइम पे जो इजिप्ट के प्रेसिडेंट थे उनका नाम था Gamal Abdel Nasser, Gamal Abdel Nasser, उनके साथ मिलके, और इंडोनेशिया के जो प्रेसिडेंट थे सुकरानो, इन तीनों ने मिलके, और दो तीन कंट्री के और थे, उन्होंने मिलके एक ये नया मूवमेंट शुरू किया था 1961 में। तो ये पूछा जाता है ये कहाँ से शुरू किया था? यूगोस्लाविया होता था उस टाइम पे, बेलग्रेड नाम की जगह पे किया था, ठीक है। ये बात ध्यान रखना, नहीं समझ में आई तो दोबारा रिवाइज करो अभी। दोबारा रिवाइज कैसे करना, देखो इजिप्ट है, इजिप्ट के बारे में बात करते हैं। इजिप्ट क्या है? इजिप्ट में नील नदी बहती है, ठीक है, क्या बहती है? नील नदी। तो नील नदी है तो इसको क्या बोलते हैं? गिफ्ट ऑफ द नील बोलते हैं। नील नदी निकलती कहां से है? ये निकलती है विक्टोरिया लेक से। कहां से निकलती है? विक्टोरिया लेक से। विक्टोरिया लेक कहां पे है? युगांडा में। युगांडा मतलब अफ्रीका की एक कंट्री है युगांडा। तो युगांडा में विक्टोरिया नाम की झील है, वहां से निकलती है नील नदी। और एक और सबसे बड़ी बात, दुनिया की सबसे लॉन्गेस्ट रिवर कौन सी है? नील नदी है, लॉन्गेस्ट। ध्यान रखना, लॉन्गेस्ट की बात की है मैंने, लेकिन बाई वॉल्यूम, पानी के हिसाब से बाई वॉल्यूम बात की जाए तो कौन सी नदी है वो आपको बताना, जो ब्राजील से होकर गुजरती है, आपको बतानी है ये बात मेरे को। आगे बढ़ते हैं। यहाँ के तो नए प्रेसिडेंट बने अब्देल फतेह अल सीसी हो गया। करेंसी क्या है इनकी? पाउंड। करेंसी क्या है इनकी? पाउंड। इनकी कैपिटल क्या है? कायरो। कैपिटल क्या है? कायरो। और जो सबसे इंपॉर्टेंट बात मैंने बताई वो ध्यान रखना, वो क्या? NAM, N A M, NAM. NAM क्या है? Non aligned movement. Non align movement जो कब शुरू किया गया था? 1961 में। कब शुरू किया गया था? 1961 में। जवाहरलाल नेहरू उस टाइम पे इंडिया के प्रधानमंत्री होते थे, उन्होंने शुरू किया था। इंडोनेशिया के क्या होते थे? सुकरानो। और इजिप्ट के कौन होते थे? उनका नाम था गाबेल नासेर, ये नाम था। इन तीन लोगों ने मिलकर दो तीन कंट्री और थी वहां पे किया था। और जगह का नाम भी याद रखना आपको, बेलग्रेड नाम की जगह थी। कहां पे शुरू किया था? बेलग्रेड नाम की जगह पे किया था। तो ये बातें ध्यान रखनी है आपको, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट बातें होगी। अब आगे बात करते हैं जीआई टैग के बारे में। जीआई टैग क्या है? जीआई टैग है ये कठिया गेहूं। कठिया गेहूं है यूपी में। यूपी के कहां पे? बुंदेलखंड में। यूपी के कहां पे? बुंदेलखंड में इसको जीआई टैग मिला। और इसी के साथ यूपी इंडिया का जो जहां पे सबसे ज्यादा जीआई टैग है वो पहली स्टेट बन गई है। 69 के जीआई टैग है यूपी के पास। ये बात हो गई। जीआई टैग का एक्ट कब आया था? मैंने लास्ट वीडियो में बताया जीआई टैग का एक्ट कब आया था, याद करो, दिमाग में घुमाओ ये बात। जीआई टैग का एक्ट कब आया था? नहीं आई ध्यान में तो मैं बताता हूँ, अगली बार नहीं भूलना ये बात। 1999 में आया था, 1999 में आपको बताई थी ना बहुत सारी चीजें, मैंने कल ही रिवाइज कराई थी वीडियो के लास्ट में कि क्या कल मैंने जिक्र किया था एसोचाम का जो 1920 में बना, उसके बाद 1925 में क्या बना? इंडियन हॉकी फेडरेशन बना। 1927 में क्या बना? फिक्की बना। ये सारी चीजें याद कराई थी ना। उन्नीस सौ अट्ठाईस अट्ठावन में क्या बना? डीआरडीओ बना। उन्नीस सौ उनहत्तर में क्या बना? इसरो बना। और अभी ये बात और ध्यान रखना, जीआई टैग क्या हुआ उन्नीस सौ निन्यानवे में। सारी चीजें एक एक सवाल एग्जाम में पूछा हुआ है, ठीक है, तो याद रखो, नहीं हुए ना याद दोबारा याद करो। 1920 में क्या बना? एसोचाम। 1925 में क्या बना? इंडियन हॉकी फेडरेशन। 1927 में क्या बना? जो मैंने कल ही बताया था, फिक्की। किसी ने नहीं पढ़ा तो वो वीडियो देख लो, बड़े काम की बातें हैं। फिक्की महात्मा गांधी के रिकमेंडेशन पे बनाया था, आया याद क्या? उन्नीस सौ अट्ठावन में क्या बना? उन्नीस सौ अट्ठावन में DRDO, defence research and development organisation. उन्नीस सौ उनहत्तर में क्या बना? इसरो। इसरो तो बहुत ज्यादा न्यूज में रहता है। ISRO, Indian space research organisation, जिसके हेडक्वार्टर कहाँ पे है? बेंगलुरु में, याद रखना आपको। तो सारी चीजें और भी बताया था मैंने कल ही आपको। 1907 में क्या बना? टिस्को। टिस्को 2018 ssccgl में आया क्वेश्चन है। 1907 में टिस्को, टाटा ने जो स्टील कंपनी पहली बार लगाई थी वो जमशेदपुर में लगाई थी।
1907 में, ठीक है। तो याद रखना 1907 में बनी थी टिस्को। 1901 में क्या हुआ था? 1901 में पहला नोबेल प्राइज दिया गया था 1901 में अल्फ्रेड नोबेल के नाम पे, जिन्होंने डायनामाइट की खोज की थी। इतनी सारी बातें बता दी, याद रखनी है आपको, ठीक है। कल और भी मैंने आपको बताया था, क्या बताया था? नरेगा 2005 में आया था और महात्मा गांधी उसके नाम पे कब ऐड हुआ था? 2009 में ऐड हुआ था। ये बात ध्यान रखनी है आपको। एक और बात बताई थी मैंने आपको, वो क्या बताई थी? डिजास्टर मैनेजमेंट के लिए एनडीआरएफ, एनडीआरएफ याद रखो क्या है, NDRF, national disaster response force, NDRF. जो बहुत सारे डिजास्टर आते हैं, जैसे उड़ीसा में चक्रवात आते हैं, वहां पे उन चीजों के लिए एक फोर्स बनाई गई NDRF, national disaster response force. कब बनाई गई? 2005 में। कब बनाई गई? 2005 में। ये सारी बातें इंपॉर्टेंट है, याद रखनी है आपको, काम आएंगे एग्जाम में। अब बात करते हैं थोड़ा सा कुछ और अलग चीजों की, वो क्या है? अप्रैल के जो इंपॉर्टेंट डेज है उनके बारे में बात कर लेते हैं। अप्रैल के इंपॉर्टेंट डेज के बारे में बात कर लेते हैं, इंपॉर्टेंट है भाई ये बात। एक अप्रैल को मैंने बताया आपको, एक अप्रैल को क्या बताया? एक अप्रैल को क्या होता है? उड़ीसा डे होता है। क्या होता है? उड़ीसा डे। उड़ीसा अपना स्टेटहुड डे सेलिब्रेट करता है एक अप्रैल को, क्योंकि एक अप्रैल 1936 को, क्या? एक अप्रैल 1936 को, एक अप्रैल 1936 को उड़ीसा को किससे अलग किया गया था? बिहार से अलग किया गया था, बिहार से अलग किया गया था उस टाइम पे। उससे पहले ये 1912 तक वेस्ट बंगाल का ही हिस्सा थे, वेस्ट बंगाल प्रोविंस का हिस्सा थे बिहार और उड़ीसा। लेकिन 1912 में बिहार और उड़ीसा को वेस्ट बंगाल से अलग कर दिया गया। लेकिन 1 अप्रैल 1936 को क्या किया गया? बिहार से भी उड़ीसा को निकाल दिया गया। इसलिए 1 अप्रैल को उड़ीसा क्या करता? अपना स्टेटहुड डे सेलिब्रेट करता। उसको हम क्या बोलते हैं? उत्कल दिवस बोलते हैं। क्या बोलते हैं? उत्कल दिवस, क्योंकि उत्कल प्लेन्स भी उड़ीसा में ही है, याद रखना ये बात। चिल्का झील भी उड़ीसा में ही, ये बात ध्यान रखनी है आपको, ठीक है। अब आगे बात करते हैं, ये 1 अप्रैल की बात हुई। 7 अप्रैल की बात करते हैं। 7 अप्रैल को क्या है? 7 अप्रैल को है वर्ल्ड हेल्थ डे। 7 अप्रैल को क्या है? World health day, world health day. 7 April को क्या है? वर्ल्ड हेल्थ डे, ठीक है। इसके बाद 18 अप्रैल को इंपॉर्टेंट डे है, वो है heritage day, world heritage day. जो हेरिटेज साइट्स हैं, जो हेरिटेज प्रॉपर्टी है, उनका ध्यान रखने के लिए, उनको सेलिब्रेट करने के लिए वर्ल्ड हेरिटेज डे कब है? 18 अप्रैल को, ठीक है। ये बात ध्यान रखनी है आपको। 22 अप्रैल को क्या है? World earth, earth day, world earth day. हमारी मातृभूमि, हमारी धरती को बचाने के लिए, उसका ध्यान रखने के लिए, उसको याद करने के लिए वर्ल्ड अर्थ डे 22 अप्रैल को सेलिब्रेट किया जाता है। और 24 अप्रैल को तो बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट बात है भाई, ये तो बिल्कुल अच्छे तसल्ली से याद रख लो, इंडिया में बहुत बड़ी बात है। ये क्या है? 24 अप्रैल को नागौर जिला सुना होगा इंडिया का, इससे लेना देना भी इस चीज का, डायरेक्टली लेना देना नहीं है, लेकिन कहीं ना कहीं लेना देना। 24 अप्रैल को एक तो ये बात ध्यान रखो, नेशनल पंचायती डे होता है। कौन सा डे होता है? नेशनल पंचायती डे, जो 2010 में उस टाइम के जो प्रधानमंत्री थे मनमोहन सिंह, उन्होंने शुरू किया था। मनमोहन सिंह ने शुरू किया था 24 अप्रैल को नेशनल पंचायती डे 2010 में। और एक और खास बता देता हूं पंचायती दिवस से रिलेटेड मैं आपको, नहीं पंचायत से रिलेटेड बता देता हूं। 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को, 2 अक्टूबर, 2 अक्टूबर उन्नीस को राजस्थान के नागौर जिलों में, नागौर जिले में प्रधानमंत्री थे उस टाइम के जवाहरलाल नेहरू, उन्होंने पंचायती राज व्यवस्था की एस्टेब्लिश किया था, उस टाइम पे शुरुआत की। तो सबसे पहली जो स्टेट थी वो कौन सी थी? राजस्थान। क्वेश्चन पूछा जाएगा कहाँ से शुरू हुआ था पंचायती राज का जो सिस्टम है, पंचायती राज सिस्टम कहाँ से शुरू हुआ था, पूछा जाएगा, राजस्थान लगा देना सीधा आंसर में। जिला भी पूछ सकते हैं, नागौर कब शुरू हुआ था? 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को। 2 अक्टूबर को महात्मा गांधी का जन्मदिवस होता है ना, तो याद रखना 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को पहली स्टेट थी राजस्थान। और दूसरी कौन थी? आंध्र प्रदेश। दूसरी कौन सी थी? आंध्र प्रदेश। तो इतनी सारी बातें मैंने आपको बता दी हैं, ध्यान रखनी है। करंट अफेयर का एक अपना रोल है, लेकिन उनके साथ चीज़ों को लिंक करके स्टैटिक जीके या हिस्ट्री की चीज़ें या जो भी चीज़ें हैं, जियोग्राफिकल चीज़ें पढ़ना एक अपनी आपका जो कंटेंट है उसकी वैल्यू को बढ़ा देता है और आपको एग्जाम में लोगों से आगे लेके जाता है। स्टैटिक जीके बहुत होती है, लेकिन एग्जाम ओरिएंटेड क्या है वो आपको पढ़नी है। जितनी भी बातें बताई है ना, सारी एग्जाम में पूछी हुई है, सारी ए टू जेड सारी बातें एग्जाम में पूछी हुई हैं। तो आज का सेशन हो गया यहाँ पे खत्म। थोड़ा सा एक बार समराइज कर लेता हूँ। ये क्या है? शंघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन 2001 में बना, इसके हेडक्वार्टर बीजिंग चाइना में, नो परमानेंट मेंबर है। भारत पाकिस्तान ने 2017 में ज्वाइन किया इसको, ठीक है। आगे बात की हमने कहा कि वो इजिप्ट की अल-सीसी, अल-सीसी वो वहाँ के क्या बने, प्रेसिडेंट बने। इजिप्ट में नील नदी है, दुनिया की सबसे लॉन्गेस्ट नदी है, विक्टोरिया रिवर से निकली है। उसके अलावा इजिप्ट के बारे में बात की मैंने नॉन अलाइंड मूवमेंट की, जवाहरलाल नेहरू ने उस टाइम के जो प्रेसिडेंट थे गाबेल अब्देल नासिर इजिप्ट के, उनके साथ मिलके, और इंडोनेशिया के सुकरानो थे उनके साथ मिलकर नॉन अलाइंड मूवमेंट शुरू किया था। कब? 1961 में, 1961। ये डेट याद रखनी है आपको, 1961 याद रखनी है भाई। बेलग्रेड युगोस्लाविया में, युगोस्लाविया में इसकी शुरुआत हुई थी, ठीक है। ये बात की मैंने इजिप्ट के बारे में। उसके अलावा इजिप्ट की करेंसी बताई पाउंड होती है और कैपिटल बताई कायरो। उसके बाद मैंने बात की आपको जीआई टैग के बारे में, जो यूपी सबसे हाईएस्ट जीआई टैग वाली स्टेट बन गई। जीआई टैग का एक्ट आया था 1999 में। 1 अप्रैल को क्या होता है? उड़ीसा डे होता है। 7 अप्रैल को वर्ल्ड हेल्थ डे होता है। 18 अप्रैल को होता है वर्ल्ड हेरिटेज डे। 22 अप्रैल को होता है world health day, world earth day होता है 22 अप्रैल को, सॉरी। तो ये सारी बातें याद रखनी है। समराइज मैंने और भी बहुत सारी चीजें की आपके लिए। 1920 में एसोचाम बना, 1925 में इंडियन हॉकी फेडरेशन बना, 1927 में फिक्की बना, 1958 में डीआरडीओ बना, 1969 में इसरो बना, 1907 में टिस्को आई, 1901 में पहला नोबेल प्राइज दिया गया, ठीक है, ये याद रखना। और 1909 में मोर्ले मिंटो रिफॉर्म्स आए थे, हिस्ट्री में आपको पढ़ाऊंगा आगे मैं, ठीक है। तो बहुत सारी बातें जो एग्जाम में पूछी जाती हैं, अच्छे से पढ़ो और एग्जाम ओरिएंटेड चीजें पढ़ो। तो नेक्स्ट वीडियो का वेट करो अपना और इस वीडियो को अच्छे से देखो, 2 मिनट लगेंगी, ज़्यादा से ज़्यादा 5 मिनट लगेंगी। इन बातों को नोट डाउन कर लो अपनी अलग से कॉपी में, एग्जाम में काम में आएंगी ये बहुत सारी बातें, बिल्कुल डायरेक्टली पूछे जाएंगी। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक अपना ध्यान रखो, ख्याल रखो और पढ़ाई में बिल्कुल मीटर खींच के रखो भाई। Bye bye everyone.